दोस्तों आप हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और यूट्यूब बेल आइकॉन दबा कर पाए दुनिया की सारी रोचक खबरे फटाफट पा, किस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान गो लेकिन जब हम बाहर जाते हैं तो जिस तरह हमारी चेकिंग होती है यहाँ वहाँ ऐसे देखा जाता है जिसका में जिक्र भी नहीं कर सकती फिंडी मीडियम नाम की फिल्म से बॉल बुड में अपना कदम रखने वाली एक प्रेस सवा कमर का एक इंटर्वीव वाइरल हो रहा है जिसमें एक टीवी शो के दौरान वो एक पाकिस्तानी हुने के दर्द को बयां कर रही है हाल में ही पाकिस्तान में एक छोटी सी बच्ची करे पहुआ है जिस बारे में बताते हुए उनके आँखों में आसु आ गए साथ ही साथ उन्होंने इस बात का खुलासा किया कि कैसे एक पाकिस्तानी होने की वजह से दुनिया भर में उनकी चेकिंग होती है और उन्हें रोप के रखा जाता है यहीं नहीं बल्कि एक पाकिस्तानी होने की वजह से कई बार उन्हें अफमानित होना पड़ता है पाकिस्तान के एक टीवी शो के दौरान सबा कमर ने अपनी बात को खुल कर सभी के सामने रखखा और कहा कि पाक सरजमी के जिसके हम नारे लगाते हैं पाकिस्तान जिंदाबाद पाकिस्तान ये तो पाकिस्तान वो लेकिन जब हम बाहर जाते हैं तो जिस तरह हमारी चेकिंग होती है यहाँ वहाँ ऐसे देखा जाता है जिसका मैं जिक्र भी नहीं कर सकती मुझे अपने आप में इतना अपमानित महसूस होता है इस बात को कहते हुए सबा ने कहा मुझे याद है जब मैं अपनी शूटिंग के लिए तिबलिसी गई थी तो एरपोर्ट पर मेरे साथ जो इंडियन प्रूथे सब निकल गए थे लेकिन मुझे रोक लिया गया मेरा जो पासपोर्ट था उसने मुझे रोक लिया क्योंकि मैं पाकिस्तान से हूँ उस दिन मुझे एहसास हुआ कि क्या ये इज़्जत है हमारी क्या ये हमारी पोजिशन है कहां स्टेंड करते हैं हम एक अजिए एक अजिए एक अजिए एक च्छाब एक अजिए एक बाइए एक अजिए एक लिए्ट आप स्टेंट है